माल दिव को डॉक्टर एस जैसंकर ने एक बहुत ही करारा जवाब दिया है बुल्लिव करने वाले ऐसा नहीं करते हैं आखिरकार डॉक्टर एस जैसंकर का वीडियो बहुत ज्यादा वाइरल क्यों हो रहा है वो भी इन सब के बीच में जब माल दिव ने रिष्टे को बिगा के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा आये जानते हैं इन खबरों को विस्तार से अब ये किसी से छिपी हुई नहीं है कि माल दिव के अंदर जो नई सरकार है वो सरकार भारत के साथ रिष्टों को चलाने के मोड में नहीं दिख रही है और जहां तक म मुईजू ऐसे दिख रहे हैं जैसे किसी भी तरीके से रिष्टे खराब हो और जनता को लगे की भारत बुरा है ये उनके हरकतों में साफ साफ दिखता भी है मुईजू कहते तो हैं कि हम आत्म निर्भर बनेंगे लेकिन आत्म निर्भर बनने वाली चीज़े नहीं दिख ऐसा इसलिए क्योंकि स्क्रीन पर देख सकते हैं आप एक आर्टिकल जिस आर्टिकल में कहा जा रहा है कि माल्दिव और चाइना के बीच में 21 एग्रिमेंट हुए हैं जब मुईजू और सी की मीटिंग हुई थी अब जरा सोचिए कोई बंदा हाल फिलाल में राष्टपती ब दनी हैं उन्होंने चीजों को ठीक से समझा है नहीं समझा है पर पहली ही मुलाकात में 20 एग्रिमेंट साइन हो गए यानि कि परदे के पीछे काफी लंबे समय से एक बड़ी प्लानिंग चलती आई है तभी तो एक मुलाकात में 21 एग्रिमेंट साइन हो गए अब इससे होत इसी बीच अब मुईजु को अपनी जनता को भी खुस रखना है और खुस दिखलाना है तो इनोंने कुछ इस तरीके से एर एम्बुलेंस की घोसना की की देखो हमने पहला अपना माल दिव का एर एम्बुलेंस बना लिया है अब हमें दिरे-दिरे किसी के ऊपर निर्भर रह पर इसी सोसल मीडिया पोस्ट में कई सारे ऐसे भी हैं जो कह रहे हैं कि आप पेंट करके कुछ भी हमें दिखा रहे हो इसका मतलब यह नहीं है कि हम पूरी तरीके से आत्म निर्भर हो गए हाला कि जो लोग इस बात को कह रहे हैं उनकी बातों में बहुत सारी चीजे हैं और एक दम है स्क्रीन पर ऑफजर्वर रिसर्च फाउंडेशन की एक रिपोर्ट को देख सकते हैं आप जिसमें भारत से कितना बैपार करता है चाइना से कितना करता है और कितना जादा माल्दिव दूसरों के उपर निर्भर है यह चीजें साफ साफ दिखती है जाए वो गश्च वारत से थापार इका अब यहां पर तरिस तुम्हार करैं तो यहां पर आपको मिले गारत और दूसरा मिलेगा चाइना भारत कई सारे महतपुर्ण चीजों में मिले चाइना फर्नीचर, फिक्स्चर्स, फर्नीचर्स वगेरा में देखने को मिलेगा पर कहने कारती यह है कि जादा तर इनका समान खरीदर के ही आता है अपने देश के अंदर ऐसे में पूरी तरीके से आत्म निर्भर बन पाने के लिए इनके पास कई सीमित संसाधन है और उसी सीमित संसाधन में इन्हें आगे बढ़ना है इसलिए आईएमेफ ने चेताया था मालदिव को और चेताते हुए कहा था कि आपकी एकोनोमिक कंडिशन ठीक नहीं है इसलिए आप चाइना के करजे पर थोड़ा ध्यान से कदम रखें आईएमेफ ने पहले ही चेता दिया है और जहां तक भारत की बात है तो भारत ने अपने नेवी बेस मिनी कोई को 6 मार्च से यानि की 48 घंटे बाद हमारा अपना आईएनेस जटायू पूरी तरीके से तयार मिलेगा मिनी कोई आइलेंड में मौरिसस का आगालेगा द्विप और मिनी कोई ये बेस के रूप में तयार हो रहा है क्योंकि कल की डेट में मालदिव अगर ऐसा ही बना रहता है या कोई और भी पडोसी ऐसे ही पाला बदलते रहते हैं तो भारत खुद में सक्षम रहे खुद में ताकतवर रहे अब इसी बीच एक घटना हुई है और इस घटना के बाद माना जा रहा है कि फिर से एक कहीं कुटिनीतिक संकट न खड़ा हो जाए और हुआ क्या है स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं आप जिसमें कहा जा रहा है कि भारत के एक बोट को एक वेसल्स को पकड़ लिय आ गया है बिजनेस टुडे की ये खवर है जिसमें कहा जा रहा है कि माल्दिव की नेशनल डिफेंस फोर्स ने एक स्क्लूसिव उक्क जो में एक बोट को पकड़ा है यह दर्सल माल्दिव के एस्पेसल उक्कोनोमिक जोन के अंदर 13 मिल अंदर जाकर मशली काम कर रहे थे अब इसे लेकर एक बार फिर से खूट नीतिक संकत खड़ा हो जाएगा वैसे ये पहली बार नहीं है जब मालदि उन्हें भारत के भेसल सोगो पकड़ा हो या सिरलंका ने नव पकड़ा हो या फिर भारत नहीं पकड़ता है पानी के ऊपर कई बार समंदर में पता नहीं चलता है कि कब नाव दूसरे के special economic zone में घुज गई और ऐसे में कई बार मचुआरों को पकड़ लिया जाता है पर जादातर केस में यही होता है कि फिर उन्हें detain करके उनके जाज वगेरा की जाच करके उन्हें छोड़ दिया जाता है पर माल्दिव के साथ एक केस October में भी हुआ था जिसमें 12 मचुआरों को पकड़ लिया था उनके बोट को पकड़ लिया था स्क्रीन पर आप देख सकते हैं उसके बाद मचुआरों को छोड़ दिया गया पहले बोट नहीं लाने दिया गया उनके उपर 2.28 करोड की पेनल्टी भी ठोग दी गई थी तब तमिल लाडू सरकार ने भारत सरकार को लिखा था कि आप इस मामले को देखिए जरसाई से हैंडल कीजिए यह एक मौका था अब यहां पर डॉक्टर एस जैसंकर ने मुईजू के एक बयान का बड़ा ही तगड़ा जवाब दिया है आपको याद होगा मुईजू ने यह कह था कि किसी को लाइसंस नहीं मिल जाता है कि हमें बुली करें स्क्रीन पर इस आर्टिकल को देख सकते हैं जिस पर डॉक्टर एस जैसंकर ने क्या बयान दिया है मैं चाहती हूं कि यह बयान आप सुने हुआ यह लिन दूदा यह लेह बड़ टो यह लूह आप लिन्स्ट को विप्से सकतबाइब यह बित आपको चाहती हैं है कि अरुटर विध ऑट बेंगान पर इस नहीं मुटर आपने करें सब्साद करें इस इस नहीं मैंने क्या है आपको इस ब्लीजित खर दिया हैं बीम इसकाल के बिगिवी और नहीं पुली और नहीं को और नहीं को अगुडिय। दॉक्टर एस जे संकर ने इस बयान में कहा है कि बुली करने वाले देश मदद नहीं करते हैं हमने 4.5 बिलियन डॉलर की मदद करी हमने महामारी काल में वैक्सिन पहुंचाए तो जो बुली करने वाले देश होते हैं वो ऐसा नहीं करते हैं वैसे इन सब मामले में आपकी क्य आराय है कमेंट कर जरू बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ